यह वीडियो है कोलकता के जकरिया स्ट्रीट की जिहां वहां पे CAA, NPR और NRC को लेकर के बड़ा जबरदस प्रोटेस्ट जारी है और हर जुमरात यानि थरस्डे को वहां रोजा रखा जाता है यह वहीं की क्लिप है वेलकम दोस्तो अभी अभी एक बड़ी खबर आ रहही है डलिद भाईयों की तरफ से जेहां 430 दलिद भाईयों ने इसलाम खुमुल किया है ये एक बहुत बड़ी खबर है जहां ये पता चलता है कि दलिद भाई कनवर्ट हो रहे हैं असलाम खुबूल कर रहे हैं कुछ दलिद भाईयों के बयान के मताबिक उन्होंने ये कंप्लेन किया है कि हिंदू भाईयों की तरफ से उन्हें कोई भी साहेता नहीं मिली उल्टा हिंदू भाईयों लोग उनको मंदिर में आने से रोकते थे वहीं दूसरी तरफ मुसल्मान भाईयों के बारे में बताते हुए ये कहा कि कैसे वो लोग अपने घरों में बुलाते थे इसलाम धरम में कहीं भी चुआ छूट की या मंदिर या मजजिद में ना आने क्या रीत रिवाज नहीं है इस कास सिस्टम से परेशान हो गए थे दलिद भाई इसलिए उन्होंने ये फैसला लिया अपने बयान में काफी तफसील से और बाते बताने की कोशिश करी लेकिन जो मुक्तसर सी बात यही है कि 430 दलिद भाईयों ने इसलाम खुबल किया और उनकी कमप्लेन ये थी कि उन्हें कास सिस्टम से हटना था जो कि हिंदू धरम में बहुत पाया जाता है दूसरी बड़ी ख़़र के बारे में बात करेंगे अल-जजीरा न्यूस चैनल को जावेद अक्तर ने इंटर्व्यू देते हुए कहा नरेंदर मोदी फेसिस्ट Do you believe Dorendra Modi is a fascist? Of course, he is. I mean, fascist don't have horns on their head. Fascist is thinking. And this thinking that we are better than others and whatever problems we have, it is because of these people. The moment you hate people in whole faith, you are a freshman. Word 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 बिर्यानी खाई है नुराख कशा बहुत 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 है बिर्यानी कैसी लगी आपको कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल रखें